दोस्तों, Chole तो हम सभी लोग अपने घर के अंदर बनाते हैं, चाहे कोई भी ओकेशन हो, त्यौहार हो, बर्थडे हो, कुछ भी हो, Chole ज़रूर बनते हैं। और अगर Chole बनते हैं तो आपको ये जो आज की वीडियो है बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि आज मैं छोलों के साथ बहुत ही ख़ास बातें, बहुत ही ख़ास टिप्स एंड ट्रिक्स और स्पेशल चीज़ें शेयर करने वाली हूँ, जो शायद ही आपने आज से पहले कभी सुनी या देखी हो। तो चलिए बिल्कुल वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, बिल्कुल मिस मत कीजिए, पूरी वीडियो को एंजॉय कीजिए और ख़ास बातें सारी आप यूज़फुल इसमें से ले लीजिए।
आज लेके आए हैं Chole की रेसिपी और Chole जो हैं इंडिया में बहुत कॉमन है, हर तीज त्यौहार प्रोग्राम फेस्टिवल हर टाइम पे हमें सबसे पहले जो याद आते हैं वो हैं Chole. और Chole बनाने के लिए आज मैं आपको कुछ बहुत ही ख़ास टिप्स दूंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले जो Chole हैं आप रात भर पानी में भिगा दीजिए, वो इस तरीके से फूल जाएंगे अच्छे से, साइज़ जो है उनका थोड़ा बढ़ जाएगा। उसके बाद अच्छे से आपको पानी को क्लीन करना है, क्लीन करने के वॉश करना है दो से तीन बार। और उसके बाद आपको ये Chole जो हैं कुकर में डालने हैं और लगभग छोलों से थोड़ा ऊपर यानी कि एक डेढ़ गिलास आपको पानी लेना है। Chole जो हैं जब रात भर पानी में छोड़ते हैं ना तो वो पानी पी लेते हैं, इसकी वजह से उबालते वक्त आपको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सबसे ध्यान रखिए, ओवर पानी यानी कि कुकर को ज़्यादा पानी से मत भर दीजिए, क्योंकि फिर उसमें Chole का जो टेस्ट है ना वो ग्रेवी ज़्यादा बन जाती है पानी, और फेंकेंगे तो सारा टेस्ट उस पानी में ही होता है, वो एकदम बाहर चला जाता है, इसलिए लिमिटेड पानी रखिए। इसके बाद अब आप देख रहे हैं मैं एक जाली ले रही हूँ जिसमें मैं कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ। जैसे कि यहाँ पे स्टार है, स्टार को मैं अलग से इसमें डाल देती हूँ Chole में, क्योंकि ये बहुत आसानी से आपको ऊपर ही दिख जाएगा तो आप निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ले रहे हैं हम आंवले, सूखे आंवले बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है। सूखे आंवले लिए हैं, सात से आठ काली मिर्च ली है और सिर्फ चार लौंग लिए हैं। ये हमें खड़े मसाले लेने हैं जो हमारे छोलों को एक बहुत अच्छा कलर और बहुत अच्छा टेस्ट फ्लेवर देंगे। मैं चाय पत्ती का बहुत कम यूज़ करती हूँ, क्योंकि चाय पत्ती से मुझे लगता है Chole में एक कड़वापन आता है। तो आप बिना चाय पत्ती के भी रंग ही तो आपको काला करना है, वो हम काला करेंगे आंवले से। इसमें अब नमक डाल दिया है, ढक्कन बंद कर दिया है और Chole को उबलने के लिए तीन से चार सीटी हमें मीडियम फ्लेम पे लगानी है, जिससे कि हमारे Chole जो हैं वो अच्छे से गल जाएं। देखिए ज़रूरी नहीं है Chole जो हैं चाय पत्ती से ही काले होंगे, चाय पत्ती से कड़वापन भी आ जाता है Chole के अंदर। तो जो हमने आंवला डाला है वो एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चीज़ है, जिससे आपके छोलों का कलर टेक्सचर बिल्कुल अच्छे से ब्लैक हो जाएगा, डार्क हो जाएगा, अगर आपको डार्क कलर के Chole पसंद हैं। और ये जो देखिए हमने लीड हटा दी है, चार से पाँच सीटी आ गई है। इसके बाद ये जो जाल है इसमें चैन है, उसे आप इजीली पकड़ के इसे बाहर निकाल देंगे। इसके साथ ही हमने इसमें डाला था एक स्टार, जो वो आपको ऊपर ही दिख जाएगा, आप उसको भी बाहर निकाल दीजिए। ये जो खड़े मसाले होते हैं ना, ये टेस्ट ख़राब कर देते हैं, इसलिए खड़े मसालों को आप इस तरीके से डालेंगे तो एक भी आपके खाते वक्त मुंह में नहीं आएगा।
अब देखिए जो Chole हैं वो अच्छे से गल गए हैं। Chole का कलर देखिए, पानी का कलर देखिए एकदम डार्क है, जिस तरीके का आपको चाहिए सेम उस तरीके का ही कलर आया है। अभी तो मैंने जस्ट खोला है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा और कलर डार्क होता चला जाएगा। अब इसके बाद मैं आपको एक और बहुत ख़ास टिप देती हूँ। जिस तरीके से हमने एक चम्मच Chole जो हैं इस मिक्सी के जार में डाले और लगभग एक गिलास पानी उसमें ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से बंद करेंगे और इसे हम चला लेंगे, यानी कि पीस के एक इसका स्मूथ सा लिक्विड वाला पेस्ट बना लेंगे। ऐसा क्यों करा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके Chole की ग्रेवी के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप ग्रेवी को बहुत अच्छा गाढ़ा और बहुत अच्छा टेस्ट के साथ बनाना चाहते हैं, जिसके अंदर आपको Chole का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आए ग्रेवी के अंदर, तो आपको इस तरीके से एक चम्मच Chole पीस के अलग रखने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अब Chole बनाने। यहाँ तक के सारे टिप्स आपको क्लियर हो गई होंगी, नहीं होंगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में वापस से पूछ सकते हैं। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करना है। देखिए Chole हैं तो तेल थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखिएगा। इसके साथ हम इसमें डाल देंगे दो साबुत लाल मिर्च, तेज पत्ता, दालचीनी और हींग। अच्छे से तेल गर्म होना चाहिए, उसके बाद ही आपको ऐड करना है। इसके साथ हम डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। देखिए मैं Chole बना रही हूँ सरसों के तेल में, तो ये टिप भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सरसों के तेल को अच्छे से पका लीजिए, नहीं तो छोलों में हल्का सा तेल का कड़वापन रह जाएगा। जब ये सभी चीज़ें चटक जाएं तो उसके बाद हम यहाँ पे प्याज ले रहे हैं लंबी कटी हुई। एक प्याज ली है जिसे मैंने पतला पतला और लंबा काटा है। अभी प्याज को हम दो तरीके से यूज़ करने वाले हैं। एक प्याज जो कि पतली पतली और लंबी काटी गई है, ये आपको एक बहुत अच्छा टेस्ट देगी हर एक बाइट के साथ। अब इसके साथ जब हम इसे एक सेकंड के लिए हल्का सा भून के सफ़ेद कर लेंगे, उसके बाद इस तरीके का होने के बाद हम वापस से प्याज का यूज़ करेंगे और वो प्याज होगी पेस्ट के रूप में। यहाँ पे मैंने दो प्याज का पेस्ट बनाया, टोटल तीन प्याज लिए हैं। एक को लंबा लंबा काटा है, दो का यहाँ पे पेस्ट बना दिया, ये इसके अंदर ऐड कर देना है। जब पहली वाली लंबी कटी हुई प्याज हल्की सी सफ़ेद हो जाए, उसके बाद ये पेस्ट डाल के इसमें अच्छे से हमें भूनना है। अब जो पेस्ट डाला है इसका कलर अच्छे से हमें ब्राउन चाहिए, तो इसको आपको अच्छे से भूनने में समय देना है। ये जो टेस्ट, ये जो पेस्ट है, इससे आपको एक बहुत अच्छा जो ग्रेवी में है ना थिकनेस मिलती है। और जो ये लंबी लंबी प्याज कटी हुई है, इससे आपको बाइट्स में एक बहुत अच्छी, जब आप Chole खाते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट मिलता है। तो ये दो तरीके से आपको प्याज यूज़ करनी चाहिए जब भी आप Chole बनाएं। इसके बाद इसे अच्छे से भून लीजिए, जो कि पेस्ट अच्छे से जो है ब्राउन हो जाए, ऑयल छोड़ने लगे। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि तीखी नहीं होती, कलर के लिए बहुत अच्छी होती है। आप चाहें तो नॉर्मल तीखी वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। कश्मीरी के साथ साथ मैंने आधी चम्मच तीखी वाली मिर्च भी ऐड की है। इन्हें ऑयल में ही आपको डालना है, प्याज के साथ ही डालना है और उसके बाद आपको एक सेकंड के लिए भूनना है, नहीं तो जो मिर्च सूखे मसाले होते हैं वो जलना शुरू कर देते हैं। एक सेकंड बाद ही अपना कलर टेक्सचर अच्छे से ऑयल में दे चुके होंगे। तो इसके बाद आपको जो दूसरी चीज़ ऐड करनी है वो है Chole मसाले, जो कि रेडीमेड मार्केट के बहुत सारे ब्रांड में आता है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो Chole मसाले मसाले डाला है मैंने एक चम्मच और आधी छोटी चम्मच डाला है मैंने किचन किंग मसाला।
साथ में थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये तीन चीज़ें आपको यहीं पर ऐड करनी है, क्योंकि आप ऑयल में और मसालों में जो चीज़ सूखे ऐड करेंगे उसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर रहेगा पूरी सब्जी के अंदर। तो हमें स्ट्रॉन्ग चाहिए मेथी का, Chole का, जो Chole मसाला है उसका, और कलर का। इसके बाद भूनने के बाद हम डाल देंगे इसमें टमाटो की प्योरी। और टमाटर की प्योरी बहुत इंपॉर्टेंट टिप है ये भी आपके लिए। जब भी आप Chole बनाएं तो टमाटर की मात्रा प्याज से ज़्यादा रखिए, मतलब हमने तीन प्याज यूज़ किए तो टमाटर चार करने हैं। इस तरीके से टमाटर का ज़्यादा यूज़ कीजिए, तब आपके जो टेस्ट का बैलेंस होता है वो बहुत अच्छा बनता है Chole के अंदर। तो अब यहाँ पे हमने अच्छे से इसे भी भूनना है, टमाटर की प्योरी को भी इसमें अच्छे से पकाना है जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे और अच्छे से मसाला कलर जो शाइन देने लगे। इसके बाद जब ये इस तरीके से ऑयल छोड़ देगा तो हम यहाँ पे दो मसाले और ऐड कर देते हैं, जैसे कि धनिया पाउडर और साथ में हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अनुसार। इसके अलावा अभी हमें और कोई मसाले इसमें ऐड नहीं करने हैं। और देखिए Chole में ना हल्दी अगर आप स्किप करें, ना डालें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि Chole तभी अपना कलर टेक्सचर अच्छा देंगे। चाहे आप उसे काला कलर देना चाहते हैं या लाल कलर, दोनों ही जो चीज़ें हैं वो बिना हल्दी के आती है, इसलिए Chole में हल्दी ना डालिए। इसके बाद वापस आपको अच्छे भूनना है, पकाना है जब तक ऑयल इस तरीके से सारा जो रोगन है उसका तेल का वो एकदम साथ में छोड़ दे। जब ये अच्छे से छोड़ देगी उसके बाद हमने जो Chole पीस के रखे हुए थे एक गिलास पानी के अंदर, या आप थोड़ा आधा गिलास पानी के अंदर पीस के रख लीजिए, वो बिल्कुल अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा पीसने के बाद पानी, और वो इसके अंदर ऐड कीजिए। अब ये जो ग्रेवी बन के तैयार हुई, ये टिप ध्यान रखिएगा, Chole पीसना ज़रूर है। अब जो एक ग्रेवी बन के तैयार होगी, ये बिल्कुल भी पानी अलग Chole अलग, ये टेस्ट जो है ग्रेवी के अंदर छोलों का ना है ऐसा नहीं है कि इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आएगा छोलों के अंदर और बहुत अच्छी एक गाढ़ी सी आपको ग्रेवी मिलने वाली है। तो यहाँ पे अब मैंने जितने भी Chole हैं वो कुकर में से इसके अंदर डाल दिए हैं, साथ में जो पानी था वो भी इसके अंदर डाला है। ये भी ध्यान रखिए छोलों को उबालते वक्त एक्स्ट्रा पानी मत डालिए बिल्कुल भी, कि पानी आपने ऊपर तक कुकर में भर दिया है, जब Chole बना रहे हैं आपको लग रहा है कि ज़्यादा पानी हो गया तो अब उस पानी को निकाल के फेंक दें और थोड़ा सा पानी यूज़ करें, नहीं, क्योंकि वो टेस्ट कम हो जाता है Chole का, सारा फ्लेवर तो आपने उस पानी में फेंक दिया, इसलिए लिमिटेड पानी डाल के ही उबालिए, उसके बाद आप उसको सारे को यूज़ कीजिए। अब यहाँ पे इसमें अच्छे से Chole हमने डाल दिए हैं, मिक्स कर दिए। अब इसे पकाना ज़रूरी है, तो आप इसको अच्छे से उबाल लीजिए, पका लीजिए और उसके बाद आप रोगन ऊपर देखेंगे कि अच्छे से कलर टेक्सचर आ गया है। और बस ये हरा धनिया डाल के हमारे मज़ेदार ज़बरदस्त Chole की चटपटी सी रेसिपी बनके तैयार है। इंडिया के हर घर में Chole खाए जाते हैं, बनाए जाते हैं और बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। chole चावल, chole bhature, ऐसे बहुत सारी Chole की रेसिपी है जो अक्सर बनती रहती है। सब लोग घर में जब Chole बनाते हैं तो मार्केट जैसे टेस्ट को बहुत मिस करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं Chole का एक बहुत ही टेस्टी फ्लेवर, टेस्ट भी देखने में भी खूबसूरत हो, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही हो और मज़ेदार सा स्वाद हो Chole का, तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं। आपको इसके बाद इस तरीके से Chole बनाने का ग्रेवी का टेक्सचर, Chole का टेस्ट, मसालों का स्वाद बहुत ज़्यादा गजब आने वाला है। जिसको भी आप ये Chole बना के खिलाएंगे, यकीन मानिए वो इसका स्वाद साल दो साल तो भूलने वाले हैं नहीं। और जब भी वो अपने घर में बनाएंगे तो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने ये Chole की रेसिपी कैसे बनाई। Chole की एक ख़ास रेसिपी अब आने वाले त्योहारों के लिए, आप सब के लिए उम्मीद करती हूँ आपको Chole की ये टिप्स एंड ट्रिक्स छोटे बड़े जो भी मैंने शेयर किए हैं पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए, यूज़फुल लगे तो अपने दोस्त फ्रेंड्स सबके साथ शेयर कीजिए इस वीडियो को। और वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए ऐसी ही नई नई टेस्टी टेस्टी मज़ेदार रेसिपीज़ और ख़ास स्पेशल टिप्स के लिए। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।